सो गाइस आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं KTM Duke 125 की EMI और Down Payment के बारे में। इन डेप्थ वीडियो होने वाली है, मैं आपको सब कुछ बताऊंगा, मिनिमम Down Payment कितनी होने वाली है, कितनी EMI आने वाली है, कितनी आपकी सैलरी होनी चाहिए मिनिमम इस बाइक को खरीदने के लिए, क्या आपको डॉक्यूमेंट्स देने होंगे इस बाइक को फाइनेंस कराने के लिए, सब कुछ आज इस वीडियो में बात करने वाले हैं। मेरा नाम है संगीत खन्ना, आप देख रहे हैं Throttle 98। Let's start this amazing video.
सबसे पहले बात कर लेते हैं यहाँ पर मिनिमम सैलरी की। तो पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना आपकी मिनिमम सैलरी होनी चाहिए अगर आपको KTM की कोई भी बाइक आराम से फाइनेंस करानी है बिना किसी तकलीफ़ के। अब बात करें सबसे पहले यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स के बारे में, तो आपको आधार कार्ड देना होता है, पैन कार्ड देना होता है, इलेक्ट्रिसिटी बिल देना होता है, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स देनी होती है, अकाउंट पे ही चेक देना होता है। अगर आप सैलरी है तो आपको छः महीने की यहाँ पर सैलरी स्लिप या फिर बैंक स्टेटमेंट देना होता है, और अगर आपका खुद का बिजनेस है तो, तो आपको दो साल की करंट ईयर की आईटीआर देनी होती है। And minimum salary fifteen thousand rupees तो होनी ही चाहिए पर मंथ की अगर बात करें। यहाँ पर जो ऑन रोड प्राइस आता है ड्यूक 125 का वो है one lakh ninety four thousand rupees. अब सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एग्जाम्पल के साथ कि आपकी अगर पंद्रह हज़ार रुपये प्रति महीना सैलरी है तो आप लगभग पंद्रह परसेंट का यहाँ पर Down Payment देते हो, तो आपका जो लोन अमाउंट बच के आता है वो आता है eighty five percent of the on road price of the bike, which is around one lakh sixty five thousand rupees. One lakh sixty five thousand rupees का यहाँ पर आपका लोन अमाउंट है। एक एग्जाम्पल के तौर पे हम लेते हैं कि अगर आप तीन साल का लोन लेते हो, मतलब छत्तीस महीनों का लोन लेते हो और दस परसेंट पर एनम फ्लैट पे आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है बैंक के लोन के ऊपर, तो आपकी पर मंथ की EMI आती है लगभग five thousand nine hundred fifty nine rupees, मतलब फाइव नाइन फाइव नाइन आपकी पर मंथ की यहाँ पर EMI बन के आती है तीन साल के लिए, दस percent rate of interest flat की अगर बात करें। 125 ड्यूक जो है काफ़ी बढ़िया बाइक है मेरे हिसाब से, बस इसकी एक ही कमी है यार, इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, बाकी बाइक में मेरे हिसाब से कोई भी कमी नहीं है और बिगनर्स के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छी बाइक है। मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस काफ़ी बढ़िया रहा है, तो बिगनर्स के लिए यार बहुत ही शानदार बाइक है, बट इसका प्राइस डेफिनेटली कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा है। One lakh ninety four thousand rupees काफ़ी ज़्यादा अमाउंट है यार एक सौ पच्चीस सीसी की कैटेगरी की अगर बाइक के बारे में बात करें। 125 सीसी का इंजन आता है, 14.5 brake horse power pump out करता है, 12 newton metre of torque pump out करता है, 42 किलोमीटर पर लीटर का शानदार माइलेज हमें बाइक के अंदर देखने को मिलता है। 125 ड्यूक काफ़ी ज़्यादा फेमस है इंडियन मार्केट में, because सबसे सस्ती KTM की बाइक है इस समय इंडियन मार्केट में। एक बार ऑन रोड प्राइस बताऊं तो one lakh ninety four thousand rupees इस बाइक का ऑन रोड प्राइस है। एंड डेफिनेटली आप बहुत ही आसानी से इस बाइक को फाइनेंस करा सकते हैं। एंड अगर आप बिगनर है, अगर आप अपने लिए फर्स्ट KTM bike लेना चाह रहे हैं तो मेरे हिसाब से ड्यूक 125 एक बहुत ही अच्छी बाइक है। बट आप थोड़े से पैसा और जोड़ के ड्यूक 200 लेने की कोशिश करिए, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी बाइक होगी। ब्रेकिंग सिस्टम में एक कमी है यार, इसके अंदर सिर्फ सिंगल चैनल एबीएस आता है, डुअल चैनल एबीएस नहीं आता है। एंड जो व्हील्स हैं वो 17 इंचेस के हैं, अपसाइड डाउन सस्पेंशन सिस्टम देखने को मिलता है। जो ब्रेकिंग है काफ़ी डिसेंट है, बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, बट हाँ डेफिनेटली ठीक ठाक है।
एक्सेप्टेबल है। बिकॉज सिंगल चैनल एबीएस है तो फ्रंट डिस्क ब्रेक के अंदर ही हमें हमें एबीएस देखने को मिलता है। इस बाइक के अंदर बात करें सेवनटीन इंचेस के व्हील्स हैं, टायर्स काफ़ी अच्छे हैं, ग्रिप्स काफ़ी अच्छी हैं, अपसाइड डाउन सस्पेंशन सिस्टम बहुत ही प्रीमियम सस्पेंशन सिस्टम है और बहुत अच्छी तरीके से परफॉर्म करता है हर तरीके की रोड पे एंड हाईवे के लिए तो बहुत ही बढ़िया है सस्पेंशन सिस्टम अगर अपसाइड डाउन की बात करें। ओवरऑल बाइक के अंदर ऐसी कोई भी मुझे कमी लगती नहीं है। जो राइडिंग कंफर्ट है वो बहुत अच्छा है, राइडिंग पोजीशन है वो बहुत अच्छी है, हैंडल बार पोजीशनिंग बहुत अच्छी है, अर्गोनॉमिक्स शानदार है, सस्पेंशन क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। यहाँ पर जो हमें एक 125 सीसी कैटेगरी के हिसाब से बात करें तो यहाँ पर हमें इनिशियल पिकअप बहुत अच्छा देखने को मिलता है, टॉर्क बहुत अच्छा देखने को मिलता है। ओवरऑल यहाँ पर जो हमें एक्सपीरियंस देखने को मिलता है बाइक में वो काफ़ी बढ़िया और डिसेंट देखने को मिलता है 125 ड्यूक की अगर बात करें। मेरे हिसाब से बिगिनर्स के लिए काफ़ी बढ़िया बाइक है, आप डेफिनेटली चेक कर सकते हैं इस बाइक को। बट ड्यूक 200 लेने की कोशिश करिएगा बिकॉज वो काफ़ी लंबे समय तक आप रख पाएंगे, बिकॉज उसका इंजन बहुत अच्छा है, उसकी पावर बहुत अच्छी है, उसका माइलेज वगैरह एक कंप्लीट बाइक है ड्यूक 200 की अगर बात करें। बट अगर आपको ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करने हैं एंड आपको लुक्स के हिसाब से ड्यूक 200 वाली कम पैसे के अंदर बाइक चाहिए तो ड्यूक 125 आपके लिए बहुत ही बढ़िया ऑप्शन है इंडियन मार्केट में इस समय बात करें, बिकॉज सबसे सस्ती के टी एम बाइक है इस समय इंडियन मार्केट में ड्यूक 125। तो मेरे हिसाब से मुझे लगता है यार आप सबको काफ़ी बढ़िया लगी होगी ये वीडियो। एंड मैंने आपको बताया अगर आपकी सैलरी लगभग पंद्रह हज़ार रुपये है तो आप के टी एम की कोई भी बाइक बहुत ही आसानी से फाइनेंस करा सकते हैं बिना किसी तकलीफ़ के। सो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। ऐसे ही आप मुझे सपोर्ट करते रहिए, ऐसे ही अपना प्यार दिखाते रहिए। मैं आपके लिए बहुत ही अच्छी अच्छी वीडियोस लेके आने वाला हूँ। इंस्टाग्राम पे आप मुझे फॉलो कर सकते हैं, Throttle underscore nine eight मेरा इंस्टाग्राम का हैंडल है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Till then be happy and ride safe, bye bye.